गौतम बुद्ध की होली, गौतम बुद्ध का जन्म सिध्धार्थ नामक एक राजकुमार के रूप में हुआ था। वे एक उतक्रिष्ट और सुखमय जीवन बिता रहे थे, लेकिन एक दिन उन्हें दुख और पीडा का हुआ, जिसने उन्हें समझने का मार्ग प्रदान किया। इसके बाद सिध्धार्थ ने सैयम और आत्म साक्षातकार की खोज में निकलने का निर्णय किया। सिध्धार्थ के बाद के जीवन की यात्रा में वे भिखारी के रूप में भटकते रहे, समय समय पर लोगों से उनकी शिक्षाओं को साज़ा करते हुए। होली के दिन एक गाव में भिखारी के रूप में विचरण करते समय उन्होंने एक युवक के साथ एक महत्व पूर्ण और गहरा समवाद किया। गाव के लोग होली के उत्सव के लिए उत्सुक थे। रंग बिरंगे रंग, धमाल और खुशियों का माहौल गाव में महसूस हो रहा था। लोग एक दूसरे को रंग लगा रहे थे और उत्साह से नाच रहे थे। गौतम बुध भी उस गाव में भिखारी के रूप में उपस्थित थे। उन्होंने लोगों के साथ मिलकर होली का उत्सव मनाया और खुशियों में हिस्सा लिया। आप यहां तक आही गए हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चंद्रगुप्त नाम के युवक ने गौतम बुध को देखा और उन्हें अपमानित किया। वह उन्हें धार्मिक्ता का मजाक उड़ाने लगा और उनके शिश्यों के साथ उनकी आलोच ना की। लेकिन बुध ने शांती और समझ की भावना से उससे समवाद किया। उसका क्रोध धीरे धीरे खत्म हो गया और वह बुध का शिश्य बन गया। उस चंद्रगुप्त के बदलते विचारों के माध्यम से हमें यह सिखने को मिलता है कि समझदारी, स्नेह और करुणा की शक्ती हमें दुख को परास्त करने की क्षमता प्रदान करती है। इसे न केवल हमें होली के उत्सव की महत्वता समझाई जाती है, बलकि हमें यह भी याद दिलाया जाता है कि धर्म और प्रेम की शक्ती हमें हर समस्या का सामना करने में मदद कर सकती है। इसके अलावा यह कहानी हमें धर्म, समझ और सदभाव के मार्ग पर चलने के लिए प्रेरित करती है। गौतम बुद्ध की शिक्षाओं के माध्यम से हम यह सिखते हैं कि सच्चे खुशियों का स्रोत, आंतरिक शान्ती, सहानुभूती और प्रेम है। इस तरह हमें हरक्षण को जीने का एक नया और सकारात्मक तरीका मिलता है और हम समाज में सदभाव स्थापित करने के लिए सक्षम बनते हैं। इसी तरह होली के उत्सव के माध्यम से हमें यह सिखाया जाता है कि जीवन में प्रेम, समझ और समर्पन की भावना से ही हम असली खुशियों को प्राप्त कर सकते हैं। इसलिए होली के पावन अवसर पर हमें न केवल रंगों का आनंद लेना चाहिए बलकि हमें धर्म, समझ और प्रेम की महत्वता को भी समझना चाहिए।